नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने टेक CCTV चैनल पर। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि किस तरह से आप CP Plus के NVR में अलग-अलग ब्रांड के कैमरे को ऐड कर सकते हैं और उन्हें रिकॉर्ड कर सकते हैं और लाइव व्यू देख सकते हैं। तो बिना टाइम गवाए हम वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको अपने ब्राउजर पर आ जाना है। यहाँ आपको अपने CP Plus के NVR का IP एड्रेस डालना है और उसे डालने के बाद आपको लॉगिन पर क्लिक कर लेना है। तो हम यहाँ पर जो कैमरे ऐड करेंगे उन्हें हम नोटपैड में लिख लेते हैं। सबसे पहले हम उनका आईपी एड्रेस लिख लेते हैं। तो देखिए मैं लास्ट वाली डिजिट लिख रहा हूँ, बाकी आपका जो सीरीज है वो आप रख लीजिएगा। और इसमें मैं मेक भी बता देता हूँ कौन-कौन से हम इसमें कैमरे ऐड करेंगे। जो सबसे पहले जो कैमरा है वो है CP Plus का, दूसरा जो है हमारा वो है एक्सिस का, ठीक है, एक्सिस कंपनी का, और तीसरा वाला भी एक्सिस कंपनी का है, और जो हमारा चौथा कैमरा है वो है हमारा हिकविजन का, ठीक है। तो यहाँ पे तीन तरह की ब्रांड समझिए, तीन तरह की ब्रांड हमें ऐड करनी है। NVR को लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद आपको जाना है मैनेज पर, यहाँ पर कैमरे में जाना है आपको, ठीक है। कैमरे में जाने के बाद आपको ऑप्शन दिखाई देगा ऐड का और मैनुअल ऐड का, तो आप मैनुअल ऐड पर क्लिक कीजिएगा, ठीक है। तो हम यहाँ पे सबसे पहले ऐड करेंगे CP Plus का कैमरा, ठीक है। तो यहाँ पे हम डाल देते हैं आईपी एड्रेस। तो हमने यहाँ पे टेन सीरीज़ का डाला हुआ है, तो उसी सीरीज़ का इसमें हमें डालना है, ठीक है। यहाँ सिक्सटी सिक्स डाल दिया है। इसके बाद आप प्रोटोकॉल देख लीजिएगा, वो आपको ये रखना है, और मैन्युफैक्चरर जो है वो आपको CP Plus रखना है, ठीक है। आप CP Plus ऐड कर रहे हैं तो बाकी चीज़ें अपना आप उठा लेता है। उसके बाद आपको यहाँ पर आ, वो पासवर्ड डालना है अपने कैमरे का, ठीक है। ये चीज़ें डाल दी। इसके बाद डालने के बाद आपको एक बार एक्सेस करके देख लेना है जो हम कैमरा ऐड कर रहे हैं वो CP Plus का है या नहीं, ठीक है। हमने ब्राउज़र में आईपी एड्रेस डाला, उसके बाद कंटिन्यू साइट पर क्लिक किया, तो यहाँ हम देख सकते हैं ये CP Plus का कैमरा है। आप लॉगिन करके भी मैं आपको इसे दिखा देता हूँ, ठीक है। आप देख लें सिक्सटी सिक्स ये एक CP Plus का कैमरा है, देख लिया ना आपको, ठीक है। ये पासवर्ड आपको डालना है, अगर आप गलत पासवर्ड डालेंगे तो ये ओपन नहीं होगा, ठीक है। डाल दिया। उसके बाद आपको क्या करना है, ओके पर क्लिक कर देना है, ठीक है। ओके पर क्लिक करने के बाद आप देखेंगे अभी यहाँ पर रेड आ रहा है, लेकिन हम इसे एक बार रिफ्रेश करेंगे और रिफ्रेश करने के बाद लॉगिन करेंगे तो ये जो कैमरा है वो हमारा इसमें ऐड हो जाएगा, ठीक है। ये हो गया इसका स्टेटस ग्रीन, तो ये चलने लगा है। तो अब करते हैं हम दूसरा कैमरा ऐड, ठीक है। ये है हमारे पास 52 एक्सिस का कैमरा है, तो एक्सिस का भी हम आपको ऐड करके दिखाते हैं। मैनुअल पर क्लिक करने के बाद आईपी एड्रेस डालना है, ठीक है। ये हमने आईपी एड्रेस इसमें डाल दिया है।
आईपी एड्रेस डालने के बाद आपको एक बार इसे ब्राउज़र पर भी लॉगिन करके देख लेना है। इससे क्या है कि इससे ये पता लग जाएगा जो पासवर्ड आप डाल रहे हैं वो सही डाल रहे हैं या नहीं, गलत होगा तो यहाँ भी नहीं खुलेगा, ठीक है। तो हम एक्सिस के इस पे आ गए हैं, तो यहाँ से आप लॉगिन कर लीजिएगा क्योंकि ज़्यादा टाइम वेस्ट होगा फिर। तो यहाँ से आप लॉगिन कर लीजिएगा, ठीक है। लॉगिन करने के बाद आपको पता लग जाएगा, यहाँ पे वैसे पिक्चर दिख रही है आपको साफ पता लग रहा है। इसके बाद आपको टीसीपी पोर्ट डालना है। तो एक्सिस का जो पोर्ट होता है वो एट जीरो होता है, ठीक है। ये गलत नहीं डालना आपको, ये गलत डालेंगे या वो आई CP Plus का रखेंगे तो चलेगा नहीं, ठीक है। इसमें डाल दिया, उसके बाद हमने ओके कर दिया। ओके करने के बाद फिर से रिफ्रेश करेंगे और फिर से लॉगिन करेंगे तो आप देखेंगे ये तो अभी भी नहीं चला है। तो इसमें कमी क्या है, तो अभी भी कुछ सेटिंग की इसमें गड़बड़ है, या तो पासवर्ड की या फिर इसमें <clears throat> कुछ और कमी हो सकती है। आपको भी ये प्रॉब्लम आ सकती है, ठीक है। रिफ्रेश करके देखेंगे, फिर से लॉगिन करेंगे, लेकिन अभी भी ये स्टेटस रेड आ रहा है। पोर्ट हमने सही डाला है, मैन्युफैक्चरर में थोड़ी गड़बड़ हो गई है। हमने देखा मैन्युफैक्चरर इसमें सीपी प्लस आ रहा है, तो हमें CP Plus नहीं रखना मैन्युफैक्चरर। अगर हम अलग ब्रांड का रखते तो मैन्युफैक्चरर हमें CP Plus नहीं रखना। इसमें देखेंगे तो एक्सिस का कोई भी नहीं है, तो हम ऑन विप पर सिलेक्ट कर देंगे, ठीक है। ऑन विप पर क्लिक करने के बाद ये सेटिंगें कुछ चेंज हो जाएंगी। उसके बाद आपको ओके पर क्लिक कर देना है, ठीक है। ओके पर क्लिक करने के बाद आप देखेंगे यहाँ मैन्युफैक्चरर ऑन विप हो गया है और फिर से रिफ्रेश करेंगे, लॉगिन करेंगे तो आप देखेंगे उसके कैम-, कैमरे का जो स्टेटस है वो ग्रीन हो गया है और जो कैमरा है वो चलने लगा है, ठीक है। इसके बाद हम आपको हिकविजन का और ऐड करके दिखा देते हैं एक बार। अब मैनुअल ऐड पर जाने के बाद आपको यहाँ पर चैनल सेलेक्ट कर लेना है, मैन्युफैक्चरर आपको यहाँ पे चेंज करना है। हिकविजन यहाँ पे है नहीं तो हम ऑनविप सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। कोई भी ब्रांड जिसमें ऑनविप सपोर्ट करता है वो इसमें चलेगा, ठीक है। आईपी डाल देते हैं हम हिकविजन का, ये डाल दिया है। ये डालने के बाद हमें यहाँ पर पासवर्ड डालना है अपने कैमरे का, ठीक है। तो ये पासवर्ड हमने इसमें डाल दिया है और ओके पर क्लिक करना है। यहाँ पे अभी स्टेटस रेड आ रहा है, फिर हमें इसे रिफ्रेश करना है एक बार, ठीक है। यहाँ पर क्लिक कर देना है, फिर से लॉगिन करना है और फिर से आपको मैनेज में कैमरे में जाना है। आप देखेंगे यहाँ पे स्टेटस ग्रीन हो चुका है। तो हमारे तीन अलग-अलग ब्रांड के जो कैमरे हैं वो इसमें ऐड हो चुके हैं, ठीक है। हिकविजन का, सीपी प्लस का और एक्सिस का। तो आपने देख लिया किस तरह से हमने ऐड किया है। इसी तरह से आपको भी ऐड कर लेने हैं।
ठीक है, कैमरे ऐड करने के बाद अब हमें क्या है, लाइव व्यू पे जाना है। लाइव व्यू पे देखेंगे हमारे कैमरे आ चुके हैं। एक कैमरा जो मैंने और ऐड किया था वो मैंने वीडियो को शॉर्ट करने के लिए छोड़ दिया है, तो आप देख लीजिएगा। तो इस तरह से मैंने इसमें ऐड किए हैं कैमरे और इनका जो व्यू है वो चारों कैमरों का आ चुका है। इस तरह से आप अपने कैमरे को ऐड कर सकते हैं अपने सीपी प्लस के NVR में। ठीक है, ये थी एक वीडियो जो आपके लिए जानकारी जिसमें हमने दी है। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें।